आपने क्या पाया? कौन लोग थे जो ये कह रहे थे कि नहीं वो हादसा था, एक्सीडेंट था, और क्यों कह रहे थे? कौन लोग थे वो?
आप फिर से ऐसे सवाल पूछ रहे हैं कि मेरी जनता को आप थिएटर से दूर ले जाना चाहते हैं सर।
हाँ, मतलब ये सब कुछ फिल्म में है,
ये सारी चीज़ें हमने फिल्म में बात की है।
सब कुछ फिल्म में है।
डिटेल में।
तो आपके सवाल बहुत सही हैं और उसके जवाब है the Sabarmati report.
नहीं, सवाल सही है, मुझे जवाब मालूम है क्योंकि मैंने भी रिसर्च किया है, मैंने वो
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, आप खुद थे वहां पे, आप खुद थे।
मैंने वो देखा है, लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि आपकी रिसर्च क्या कहती है।
जी
लेकिन I I I give you that, आप चाहते हैं कि लोग फिल्म देखें और उसके बाद डिसाइड करें।
जी
पर यह तो आप मानेंगे कि जो यूसी बनर्जी कमेटी बनी थी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कमेटी बना दी थी, जबकि नानावटी कमीशन पहले से गुजरात गवर्नमेंट ने बनाया हुआ था।
जी जी
उस सेंट्रल गवर्नमेंट की कमेटी का कहना था कि वो हादसा था। तो क्या आप भी मानते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि तब कांग्रेस और यूपीए की सरकार आ गई थी, वहां पर बीजेपी की सरकार थी, इसीलिए पॉलिटिकली भी उसको एक हादसा बताने की कोशिश हुई?
सर, ये मैं बिल्कुल अग्री करता हूँ कि, और before I answer your question, unfortunately ये साबरमती अग्निकांड को एक पॉलिटिकल इंसिडेंट के नाम से ही देखा जाता है, इसे एक पॉलिटिकल इंसिडेंट के नाम से ही देखा जाता है। और कहीं ना कहीं इस फिल्म के जरिए हम ये भी बताना चाहते हैं कि ये सिर्फ एक वो उनसठ लोग जो थे वो उनको आंकड़ों के तौर पे ही देखा गया। अलग-अलग कमेटियां बनी, अलग-अलग प्रतिक्रियाएं थी लोगों की, और ये पॉलिटिक्स हमेशा इस अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट से जुड़ा रहा है।
उस टाइम लालू जी रेल मिनिस्टर थे, उन्होंने वो कमेटी बनाई, कमेटी की रिपोर्ट आई।
रेल मंत्री थे, बिल्कुल बिल्कुल, और बिहार में इलेक्शंस भी थे।
हाँ,
तो ये सारी चीज़ें हैं। अब बाल की अगर खाल निकालने की कोशिश करेंगे तो फिर शायद हम पूरे दिन यहीं बैठे रहेंगे।
नहीं, लेकिन तब तो मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर थे और वो अच्छे आदमी माने जाते थे, आज भी उनकी बहुत इज्जत है।
बिल्कुल
आपको लगता है वो कोलिशन गवर्नमेंट थी इसीलिए शायद मनमोहन सिंह जी प्राइम मिनिस्टर के तौर पर वो नहीं कर पाए उस समय?
sir, these are these are these are very tough questions for an actor to answer. और हमें ये भी पता है कि अब ये, ये ही है कि आजकल एक्टरों से पॉलिटिकल सवाल पूछे जा रहे हैं।
नहीं, ये ये पॉलिटिकल सवाल इसलिए बनता है क्योंकि आपको तैयार रहना पड़ेगा, क्योंकि गुजरात दंगे, गोधरा कांड, वो इतना लिमिटेड एक मैटर नहीं है, वो आज तक नरेंद्र मोदी से जुड़ा हुआ है, आज तक बीजेपी से जुड़ा रहेगा, तो इसीलिए सवाल तो उठेंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी।
सर, पर हमारी कहानी जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से मीडिया ने क्या किया वो दिखा रही है। ये हम, हम जा ही नहीं रहे पॉलिटिक्स में। व्हाट हैपेंड पॉलिटिक्स में उस समय क्या हो रहा था वो आपको दिखेगा, लेकिन हम ये बताना चाहते हैं, हम तीन जर्नलिस्ट प्ले कर रहे हैं कि जर्नलिज्म में उस समय क्या हो रहा था, जर्नलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या था इस कहानी, इस दुर्घटना को लेकर।
Okay,
And and lastly I would also want to, if I may add this thing, कि अगर हम लार्जर कॉन्टेक्स्ट की अगर हम बात करें, जो 28 तारीख से या 27 की रात से हुआ उस विषय पे आपको इंटरनेट पे दुनिया भर की चीज़ें मिलेंगी, लेकिन जो 27 की सुबह हुआ उसके बारे में आपको बहुत कम ही मिलेगा।
Exactly.
And we want to stick to that. अगर आपको ये जानना है कि 27 की शाम के बाद से क्या हुआ, प्लीज़ आप यूट्यूब पे जाके देखिए, वो सबको पता है भी, नहीं भी पता है तो आप यूट्यूब पे जाके देखिए।
सबके सबको पता है। कुछ लोग कहते हैं कि कार सेवक अयोध्या से आ रहे थे, गोधरा स्टेशन पर ट्रेन रुकती है और कुछ कार सेवक नीचे उतरते हैं, वहाँ कुछ मुस्लिम रेहड़ी वाले स्टॉल वाले थे, उनसे उनका झगड़ा होता है और उसके बाद वो झगड़ा बेकाबू हो जाता है और वहाँ पर जो हुआ वो हुआ और उस ट्रेन में आग लगा दी जाती है। क्या ये थ्योरी गलत पाई गई आपकी रिसर्च में?
आपने और भी वर्जन्स देखे होंगे इस
और भी बहुत सारे वर्जन है, मैंने तो एक बताया अभी।
वो हमने भी देखे हैं
तो ये बहुत सारे अलग अलग वर्जन्स हैं जो कन्फ्लिक्टिंग वर्जन्स हैं, तो उसमें सच्चाई क्या थी वो हमारी फिल्म में दिखाया जाए।
ये सब।
एक वर्जन तो ये है कि बीजेपी ने जानबूझकर उस ट्रेन में आग लगवा दी ताकि दंगे करवा सके, ये भी एक वर्जन है।
बिल्कुल, ये भी एक वर्जन, ये भी एक,
पॉइंट ऑफ ये है।
आप ये देखिए इतने सारे वर्जन्स हैं कि आपको यही नहीं पता कि सच क्या है, और यही पूरे 22 साल से यही हो रहा है।
एग्जैक्टली।
और ख़ास तौर पे 2002 से लेके 12 तक, 10-12 तक, एक लगभग एक पूरे दशक तक आपको पता नहीं कि क्या हुआ है। उन्हीं चीज़ों पे हमारी फिल्म बात कर रही है।
अब आप पर एक आरोप यह लगता है कि आपने वो गोधरा कांड उठा लिया, जबकि आप गुजरात दंगे जो उसके बाद हुए उस पर आप बात ही नहीं करते।
सर मैंने अभी जवाब दिया उसका कि अगर आप
अच्छा, आप उल्टी बात कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि उसी की बात होती है, इसकी बात नहीं होती है, इसलिए हम इसकी बात कर रहे हैं।
नहीं,
एक्चुअली उल्टी बात नहीं है, बिल्कुल सीधी बात है, क्योंकि हम इफेक्ट को देखते हैं, हम कॉज पे बात नहीं करते हैं। और एज अ नेशन हम तो स्टोरी टेलर्स हैं ना, हम तो यही कहेंगे कि अगर कॉज को संभाल लो तो शायद इफेक्ट ना होता। तो आप उसकी बात करते रहेंगे, लेकिन हुआ क्यों उसकी क्यों चर्चा नहीं करेंगे ताकि आगे वो गलती ना हो।
आपके कैरेक्टर ने उन उनसठ लोगों के साथ न्याय किया,
मेरे कैरेक्टर ने आ, मेरे कैरेक्टर ने अपने साथ न्याय किया,
उन लोगों के साथ न्याय नहीं किया।
अपने साथ किया।
आपके कैरेक्टर ने उन उनसठ लोगों से न्याय किया?
सर संघर्ष तो किया, कोशिश तो की, अब किया नहीं किया उसके लिए आप 15 नवंबर को सिनेमा घर में जाके हमारी फिल्म देखिएगा।
मिला नहीं। राशि ने क्या डिसाइड किया?
ये उनको, उनको सिर्फ फिल्म पूरी यही खुलासा कर देखिए, ये फिल्म, ये फिल्म उसी, उसी के लिए बनी है, ये उन्हीं के लिए
राशि ने क्या डिसाइड किया? उनसठ लोगों को न्याय मिला?
ये उन्हीं 59 लोगों के लिए फिल्म बनी है sir, to be very honest.
ट्रिब्यूट तो जी उनके साथ।
आपके सवाल बहुत अच्छे हैं, पर आपके सारे सवाल हमारे मूवी के सीन्स हैं।
हाँ, सारे सवाल मूवी के बाद करते हैं हम। <laughs>